आपा वर्दान है या अभी शाप सफर जिन्दगी का अनोखा बड़ा है कभी मोडता है, कभी तोडता है कई लोग मिलते हैं, कई बिछरते हैं कभी खुशनुमा ये मेरा सफर कभी हकीकत, कभी फसाना हर चीज के दो पहलू है कुछ लोगों का कहना है कि यदि आप साठ से उपर हो गए हैं तो आप भागयशाली हैं क्योंकि बहुत लोगों को ये उम्र देखने को नहीं मिलती जो व्यक्ति अस्वस्त रहता हो जिसके पास धंग से रहने को पैसा नहीं है ऐसे व्यक्ति के लिए बुढ़ापा एक अभिशाप है बुढ़ापा आपकी सोच पर भी बहुत निर्भर करता है कई व्यक्ति दुख में भी खुश रहते हैं उनके चेहरे पर शिकन तक नहीं आती बुढ़ापा आपकी स्वास्ते पर निर्भर करता है आपके पास धन संपति है उस पर निर्भर करता है आपने बच्चों को पढ़ा लिखा कर आत्मे निर्भर बना दिया उनके पाउप पर खड़ा कर दिया ये सब जिम्मेदारियों से मुक्त होकर आप बुढ़ापे का आनंद ले सकते हैं जीवन कैसे जीते हैं जीवन कैसे जीते हैं आप आपका बुढ़ापा उस पर भी निर्फर करता है दुख में भी हसते रहिए कहना सरल है, करना कठिन है लेकिन बहुत लोग करते हैं और उनका बुढ़ापा सुखमे होता है जिन्दगी का सफर कोई समझा नहीं कोई जाना नहीं मुस्कुराहट बनाए रखिये तो भुढ़ापा सरल हो जाएगा भगवान हमें निश्चिंत करके भेषते हैं कुछ लेके ना आए ना कुछ लेके जाना है लेकिन बहुत गजब का निजारा है इस दुनिया का लोग सब कुछ बटोरने में लगे हैं खाली हाथ जाने के लिए बटोरने में लगे हैं खाली हाथ जाने के लिए जब लोग ये बात समझ लेते हैं तो उनका भुढ़ापा सुखमे हो जाता है कल न हम होंगे न कोई गिला होगा सिर्फ लिप्टी हुई यादों का सिलसिला होगा जो लम्मे हैं चलो हम हसके बितालें जाने कर जिन्दगी का क्या फैसला होगा गिले शिक्वे लेके बैठोगे तो जिन्दगी अभी शब्त ही होगी शिकायत तो तुछे बहुत है जिन्दगी पर चुप है इस लिए कि जो दिया है तुने वो बहुतों के नसीद में नहीं है भगवान ने जो भी दिया है लाजवाब दिया है चलो उसका धन्यवाद करते है मनुष्य जन्म बड़ी कठिनाई से मिलता है इसलिए प्रभु कृपा समझ कर उसका धन्यवाद करें आपका बुढ़ापा सुखमय होगा सुखमय बुढ़ापय के लिए दो शब्द और कोई चाहत रखता सोने की कोई चैन से सोना चाहता है कोई चाहत रखता सोने की कोई चैन से सोना चाहता है हर हाल में कुछ जो जीवन से बस उसी को जीना आता है कुछ न हो तो घबराना नहीं और सब कुछ हो तो इतराना नहीं मत भूलना प्यारे इस जग में खुशियों का कोई पैमाना नहीं कोई गहने लाद मायूस खड़ा, कोई फटे हाल मुस्काता है हर हाल में खुश जो जीवन से बस उसी को जीना आता है क्या छूट गया, क्या मिला नहीं न इस बात की कोई फिक्र करो जो पाया है वो काफी है बस इसी बात का जिक्र करो कोई महलों में भी गिला करे कोई कुटियों में शुक्र मनाता है हर हाल में कुछ जो जीवन से बस उसी को जीना आता है Be Positive उपर वाले ने हमारे लिए जो सोचा है बहुत अच्छा ही सोचा है